हेलो डियर फ्रेंड्स, आइए आज हम जानेंगे नाउन यानी कि संज्ञा के बारे में। ओके फ्रेंड्स, इसको क्या कहते हैं? तो आइए फ्रेंड्स, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण, दशा और कार्यकलाप के नाम को नाउन या संज्ञा कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, जैसे कि एग्जाम्पल में person Mukesh, place Patna, thing pen, quality honesty. Okay friends, next है हमारा condition illness, action movement. Okay friends, friends ये तो हो गए हमारे नाउन को क्या कहते हैं। अब आता है हमारा नाउन के कितने प्रकार होते हैं और कौन-कौन से प्रकार होते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आइए फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ नाउन के पांच प्रकार होते हैं और इनको क्या बोला जाता है। तो पहला प्रकार आता है हमारा प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन को बोला जाता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। ओके फ्रेंड्स, दूसरा है हमारा कॉमन नाउन। कॉमन नाउन को बोला जाता है जातिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट है हमारा तीसरा मटेरियल नाउन। मटेरियल नाउन को बोला जाता है पदार्थवाचक संज्ञा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट आता है हमारा चौथा कलेक्टिव नाउन, या इसको बोला जाता है समूहवाचक संज्ञा। फिर नेक्स्ट आता है हमारा पांचवा एब्स्ट्रैक्ट नाउन, भाववाचक संज्ञा बोला जाता है। ओके फ्रेंड्स, ये तो हो गए हमारे पांच प्रकार फ्रेंड्स। अब हम जाने इनके प्रकारों के बारे में जानेंगे। ओके फ्रेंड्स, इनको कैसे यूज किया जाता है। तो आइए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मैं इधर आपको पहले प्रकार के बारे में बताती हूँ, यानी कि प्रॉपर नाउन। ओके फ्रेंड्स, इसके बारे में बताती हूँ। तो आइए फ्रेंड्स, जिससे व्यक्ति या स्थान विशेष का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। ओके फ्रेंड, जैसे कि एग्जाम्पल में आता है हमारा Ram, Mohan, Sita, Mumbai, China, India, ETC. Okay friends, फिर नेक्स्ट आता है हमारा प्रकार कॉमन नाउन, जातिवाचक संज्ञा। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, जिससे जाति विशेष का बोध हो उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, जैसे कि एग्जाम्पल में आता है हमारा boy, girl, queen, horse, ETC. Okay friends, फिर नेक्स्ट आता है हमारा तीसरा प्रकार मटेरियल नाउन, पदार्थवाचक संज्ञा।
इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, जिससे किसी पदार्थ का बोध होता है उसे पदार्थवाचक संज्ञा कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो एग्जाम्पल में आता है copper, cotton, gold, silver, milk ETC. Okay friends, फिर आता है नेक्स्ट फ्रेंड्स हमारा चौथा प्रकार कलेक्टिव नाउन, समूहवाचक संज्ञा। इसको, इसका, इसको बोला जाता है समूहवाचक संज्ञा। ओके फ्रेंड्स, तो इसमें क्या होता है, जिससे समूह का बोध हो उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे कि एग्जाम, एग्जाम्पल में आता है हमारा crowd, army, family, theme, mob ETC. Okay friends, फिर नेक्स्ट आता है हमारा फ्रेंड्स पांचवा प्रकार एब्स्ट्रैक्ट नाउन। इसको क्या बोला जाता है, भाववाचक संज्ञा। तो इसमें क्या होता है, जिससे किसी भाव का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भाव का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो एग्जाम्पल में आता है हमारा kindness, honesty, bravery, hearted, childhood, sickness ETC. Okay friends, तो ये हो गए हमारे पांच प्रकार। Okay friends, thank you. Video अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। Thank you.